हालो फ्रेंड्ड्स काशा है तो याद्ड़ी चावल की आती है हैं कड़ी चावल बनाने के लिए सबसे पहले कड़ी बनाते हैं उसकी तैयारी में एक मिक्सिंग बावल में एक कप बेसन लेंगे उसमें डालेंगे बारीक स्लाइस का टीवी प्याज दो हरी मिर्च लसुन अद्रक का पेस्ट थोड़ी सी हींग और हल्दी पाउडर और अजवाईन आदा चमच नमक स्वाधनुसार यहें बेसन म सौड़ा या मीठा सोड़ा भी डालते हैं जिसकी पकॉड़ियां बहुत पूली सी रहें लेकिन हमें लगता है कि इसस्वाद में थोड़ा अंतर हो जाता है अब हम इसे अच्छे से फेट करके जितना फेटेंगे यह पकॉड़ियां उतनी फूलेंगे और इन्हें तेल गर जालेंगे या आदी कटूरी ड़ी डालेंगे दही के खटे पर निर्भर है कि हम दही कितनी डालें अगर बहुत जादा कटी है तो आदा ही कब्ड़ अर उसमें हरी लाल मेजच अगर आप चाहें तो हरी मेजच भी डाल सकते हैं हींग और हल्दी और नमक डालकर इससे इसका गोल बना लें और उसमें पानी इतना डालें जितना कि हमें कड़ी के लिए चाहिए अब पैन में घी गरम करेंगे उसमें डालेंगे मेथी और जीरा और उसे थोड़ा सा तड़कने के बाद उसमें डालेंगे एक छोटी बारी कटीवी प्याज अधरक लसन का पेस्ट और दो लाल मिर्च तोड़ करके और हरी धनिया बारी कटे हुई डाल कर इसे भूनेंगे जब हमें लग जाएगा कि हरी धनिया हलकी से मुर्जा गई है तब हम इसमें घोल डालेंगे और बराबर चलाते हुए इसे पकाएंगे आँच को मीडियम कर देंगे जिससे की बेसन नीचे लगे ना और बराबर चलाते रहेंगे जब इसमें बाइल आ जाएगा तो आँच को दीमी कर देंगे और इसमें डालेंगे पकोड़िया और कहते हैं कि कड़ी में जब 127 सुबा आ जाता है तो कड़ी पक के तयार होती है यानि कि कड़ी को बहुत अच्छा समय लगता है पकने के लिए इसे तेज आच पे एक बार बाइल आने के बाद पकोड़िया डाल कर इन्हें दीमी आच पर 10-15 मिनट पकने दें अब चलते हैं चावल बनाने के लिए चावल को धुल कर अच्छे से 15-15 मिनट के लिए भीगने को रख दें जिससे की चावल बहुत ही सॉफ्ट बन के तयार होंगे और क्योंकि कड़ी के साथ चावल बहुत ही सॉफ्ट चावल अच्छे लगते हैं भरे चावल इसके साथ बिल्कुल स्वादिश नहीं लगते हैं अब इसमें चावल का दोगना पानी या दो अंगुल ज्यादा पान कैसे लगी ए और आपड़ी है कढ़ी चावल की प्रेशिपी हमँए जरूरOWlica similar पता क्लाइब के बाने की अंदाज में लेकिन कैसे भी बनाए कड़ी और चावल तो सभी को पसंद आता है और हम कड़ी को बथवा डालके बनाएं, पकोड़ी डालके बनाएं, बूनी डालके बनाएं, सेव डालके बनाएं, कैसे भी बनाएं, बस कड़ी होनी चाहिए वैसे तो हमारे यहां सेब डाल के भी कड़ी बनाते हैं बहुत ही टेस्टी बनती है और मेरे पुर्वन्चल में तो कड़ी में मसाले नहीं पड़ते हैं स्रफ खटाई और नमक और मिर्ची पड़ती है वो भी बहुत ही स्वादिस्ट लगती है और कड़ी के साथ खाते हैं दोहती रोटी और चावल और ठंडी कड़ी का तो स्वार मती पूछिए लोग मेरे घर में तो बचाए जाते हैं कि हमें रात की कड़ी सुबह खानी है या सुबह की कड़ी रात को खानी है क्या आप भी ऐसा करते हैं? हमें जरूर बताईएगा तो चलते हैं अगली रेसिपी की तैयारी करने के लिए मिलते हैं अगली हेल्दी और टेस्टी रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाबाई